हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल Be English Tanker में। गाइस, आज जो स्टोरी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही अच्छी है, एक अच्छा लेसन है। आज की स्टोरी है द किंग्स लेसन, राजा का सबक। अपोस्ट्रोफी एस का मीनिंग होता है का के की, तो राजा का सबक, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या है स्टोरी में, बहुत ही अच्छी है। एक नया स्ट्रक्चर सीखने को मिलेगा। मैं आपको बोलूँगी कि जब भी आपको इसमें से कोई नया स्ट्रक्चर सीखने को मिलता है तो उसके जैसे आप बहुत सारे सेंटेंस बना के देखा कीजिए ताकि उस स्ट्रक्चर को आपको अच्छे से याद हो सके, ठीक है ना। हम इसकी ट्रांसलेशन करेंगे वर्ड टू वर्ड हिंदी तो मैं यहाँ नहीं लिखूंगी, लेकिन जो भी मुश्किल वर्ड्स होंगे वो मैं बताती जाऊंगी और स्ट्रक्चर भी साथ में बताती रहूंगी। जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, जो लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि ऐसी ही यूजफुल वीडियो आप तक पहुंचती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। Once a battle was being fought near a mountain. अब इस स्ट्रक्चर को देखिए, एक बार एक युद्ध, बैटल होता है युद्ध। अब वॉज के साथ बीइंग दिखाई दे रहा है और साथ में क्या है, थर्ड फॉर्म, सिर्फ इतना है ना। जब ये स्ट्रक्चर आपको कहीं भी न्यूज़पेपर में कहीं भी आपको दिखे तो उसको आपने कैसे सेंस बिठानी है। फाउट मीन्स होता है लड़ाई करना, है ना। अब वॉज बीइंग मीन्स लड़, मतलब लड़ा जा रहा था, ठीक है, लड़ा जा रहा था। एक लड़ाई, एक बार एक जो युद्ध है वो लड़ा जा रहा था। क्लियर है? मैं यहाँ लिख देती हूँ, जा रहा था का सेंस आएगा। क्यों? क्योंकि ये क्या है, ये है पास्ट कंटिन्यूअस का पैसिव है। पास्ट कंटिन्यूअस में क्या होता है, वॉज के साथ फर्स्ट फॉर्म होती है और आईएनजी होती है, लेकिन ये पैसिव है। जब हम उसका पैसिव कर देंगे तो वॉज के साथ बीइंग आएगा और साथ में थर्ड फॉर्म आएगी, ठीक है। जब आप पैसिव पढ़ोगे तो उसमें आपको यही पढ़ने को मिलेगा, लेकिन मैं आपको स्टोरी में ही ऐसा समझा रही हूँ। सेंस क्या बैठेगा, जा रहा था, इस तरह से, ठीक है ना। एक बार एक युद्ध लड़ा जा रहा था, नियर मीन्स पास में, एक माउंटेन, पहाड़ी के पास में। The battle was being fought between two kings. Again देखिए, जो युद्ध था वो लड़ा जा रहा था किसके बीच में, दो राजाओं के बीच में, ठीक है। अगेन वही सेंस बैठा, ठीक है ना। वो जो युद्ध था वो लड़ा जा रहा था दो राजाओं के बीच में। One had a large well equipped army and the other had a small army. एक, अब देखिए इस हैड के साथ कोई भी आपको थर्ड फॉर्म नहीं दिखाई दे रही है, है ना, है भी नहीं है यहाँ पे, तो ये पास्ट परफेक्ट तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता। तो हैड लगाए तो क्या है, अगर हैड कहीं भी आपको अकेला दिखे बिना वर्ब के तो उसका मीनिंग होता है कि कुछ होने के लिए। अगर पास्ट में कुछ है तो हैड लगेगा, अगर प्रेजेंट में है तो हैज हैव लगते हैं, उसके साथ वर्ब की फॉर्म नहीं होती। वन हैड अ लार्ज, एक के पास थी बहुत बड़ी, वेल इक्विप्ड होता है सुसज्जित, बहुत ही सजाई हुई, सुसज्जित आर्मी सेना थी एक के पास, एंड द अदर हैड, फिर आया अ स्मॉल आर्मी। एक राजा के पास थी बहुत ही मतलब सजी हुई आर्मी थी, बहुत अच्छी, और दूसरे के पास स्मॉल आर्मी थी। Soon the king with the smaller, जल्दी ही जो राजा था किसके साथ, विद द स्मॉलर, जो छोटी आर्मी थी उसकी, began to lose, began second form लगी है, यहाँ से पता चलता है कि ये पास्ट इंडेफिनिट है, मीन्स उसने शुरू किया क्या करना, खोना, टू लूज हिज मैन, अपने आदमी उसने धीरे धीरे खोने शुरू कर दिए, ठीक है ना। सीइंग दिस, ये देखकर, the king lost all his hope, ये देखकर राजा ने खो दिया, लॉस्ट सेकेंड फॉर्म है, पास्ट इंडेफिनिट है, अपनी जो आशा थी और जो साहस था, आशा और साहस सब खो दिया उसने ये देखकर, ठीक है ना। ही वॉज वेरी टायर्ड, वो बहुत थक गया था, एंड हैड मेनी इंजरीज। अब देखिए फिर हैड लगा है, एंड हैड मीन्स उसके बहुत ही क्या थी, इंजरीज थी बहुत सारी, ठीक है, उसको क्या लगे थे, चोटें लगी थी बहुत, ठीक है, उसको चोटें भी आई थी। He had no hope of winning, उसको कोई आशा नहीं थी जीतने की। द बैटल नाउ, अब उसको युद्ध जीतने की कोई भी आशा नहीं थी। सो ही रैन अवे, वो भाग गया। सेकेंड फॉर्म है, सिंपल पास्ट है। सो ही रैन अवे, वो जल्दी भाग गया फ्रॉम द बैटल फील्ड, उस युद्ध के मैदान से वो भाग गया। एंड रीच, पहुँचा, अ माउंटेनियस फॉरेस्ट, किसमें, पहाड़ी जंगल में वो पहुँच गया, ठीक है। ही फाउंड अ केव, उसको मिली, फाउंड क्या मिली, एक गुफा मिली, इन द माउंटेन, पहाड़ों में। एंड वेंट, गया, गो की सेकेंड फॉर्म है, सिंपल पास्ट है, गया, इनसाइड, अंदर उसके, इट, पहाड़ी के। ही लाइट डाउन टू रेस्ट, वो लेट गया, लाइट डाउन मीन्स लेट गया, क्या करने के लिए, आराम करने के लिए लेट गया। आगे देखते हैं। As he lay there looking at the cave wall, जैसे ही वो लेटा वहाँ वो क्या देख रहा था, एट द केव मतलब गुफा की दीवार के ऊपर। ही सॉ, उसने देखा अ स्पाइडर, एक मकड़ी देखी वहाँ पर। जब वो वहाँ लेटा आराम कर रहा था तो केव गुफा की जो दीवार है, गुफा की दीवार है, उसके ऊपर उसने मकड़ी देखी। The spider was climbing up to its web, जो मकड़ी थी अब वॉज के साथ फर्स्ट फॉर्म आईएनजी है। अब ये क्या है, पास्ट कंटिन्यूअस है, रहा था, रहे थे का सेंस देता है ना। अब इसमें जा रहा था का सेंस नहीं आएगा, अगर हम इसको पैसिव बना देंगे तो जा रहा था का सेंस भी आएगा, वॉज के साथ बीइंग लगेगा, ये इसकी फॉर्म थर्ड हो जाएगी, ठीक है ना। ये सिंपल पास्ट कंटिन्यूअस है, इसमें रहा था का सेंस आएगा। क्लाइंबिंग होता है चढ़ना, चढ़ रहा था, चढ़ रहा था। एक जो मकड़ी थी वो चढ़ रही थी ऊपर अपने किसके, जाल के ऊपर चढ़ रही थी। To its web, its means मकड़ी के लिए यूज किया, अपने वेब के ऊपर चढ़ रही थी। When it was about to reach, जब वो पहुँचने ही वाली थी अपने जाल पर, it felt a jerk. It means मकड़ी के लिए लगाया गया है। It felt उसको महसूस हुआ, झटका महसूस हुआ, जर्क। एंड फेल डाउन, और वो नीचे गिर गई। It made another attempt, उसने किया दूसरा प्रयास, ठीक है, उसने दूसरा प्रयास किया। But got the same result, लेकिन उसको मिला, गॉट मीन्स मिला, सेम रिजल्ट, ठीक है, सेम परिणाम मिला उसको। The king was watching the spider's attempts, जो राजा था वहाँ बैठकर, he was watching, वो देख रहा था, पास्ट कंटिन्यूअस, देख रहा था, the spiders, मकड़ी का प्रयास। ईच टाइम it tired, प्रत्येक समय वो थक गई। The thread would, आगे देखते हैं इसका ताते ही का आ, मतलब सेंस आता है वुड का, वो जाता मैं खाता, इस तरह से। The thread would, आगे देखते हैं, the thread would break, जो धागा था वो टूट जाता, एंड मतलब बार बार टूट जाता, एंड it would, ठीक है ना, फॉल टू the ground. ये चीज़ बार बार हो रही थी तो वुड लगा, जैसे हम यूज टू के बाद बार बार वुड लगाते हैं, टूट जाता और वो नीचे गिर जाता ग्राउंड में। The spider tried several times, जो मकड़ी थी उसने कोशिश की, सेकेंड फॉर्म है, पास्ट इंडेफिनिट है, उसने कोशिश की सेवरल टाइम्स, बहुत समय, बहुत बार, but could not reach, could not नहीं सकी, ठीक है, नहीं सकी, क्या नहीं सकी, कहाँ नहीं सकी, पहुँच नहीं सकी, इट्स वेब अपने जाल तक। At last it pulled the thread across, उसने धागे को खींचा अपनी ओर, and soon reached its web, जल्दी ही वो अपने वेब तक पहुँच गई। The king had observed all this, जो राजा था वो सब देख रहा था, ऑब्जर्व किया उसने, सब कुछ देख रहा था। हैड ऑब्जर्व्ड, हैड के साथ थर्ड फॉर्म लगी है, पास्ट परफेक्ट है, ठीक है, चुका था, चुके थे, चुकी थी का सेंस आता है, आ था, ई थी, ए थे, इस तरह से वो सब सब देख चुका था। ऑल this he thought, उसने सोचा, this spider is such a tiny creature but it was firmly determined, ठीक है, उसने अपने मन में क्या सोचा कि this spider is a such a, कि कैसा बहुत छोटा सा प्राणी है, जीव है, क्रिएचर है, बट लेकिन it was firmly determined, बहुत ही टू कंप्लीट इट्स टास्क, उसने अपने काम को, अपने काम को, टास्क को पूरा करने की ठान ली है। डिटरमाइंड मीन्स ठान लेना, ठीक है। It did not lose hope और give up when it failed. It means spider के लिए लगाया गया है, did not के साथ फर्स्ट फॉर्म है, पास्ट इनडेफिनिट का नेगेटिव है ये, ठीक है, पास्ट इंडेफिनिट का नेगेटिव है। उसने अपनी जो आशा थी वो नहीं खोई।
और गिव अप, और कभी हार नहीं मानी। When it failed, जब वो, जब वो मतलब असफल होने पर भी उसने आशा नहीं खोई और हार नहीं मानी। I must learn a lesson from this spider, मुझे ज़रूर सीखना चाहिए सबक फ्रॉम दिस स्पाइडर, इस मकड़ी से, that never to give up, हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए। ठीक है, मस्ट का जो यूज है वो <coughs> चाहिए, मीन ज़रूर। I will go, अब देखिए आई है तो मीन्स यहाँ पे क्या है, I will, I will go, मैं जाऊंगा, फ्यूचर इनडेफिनेट, will के साथ फर्स्ट फॉर्म है, गा गे गी का सेंस आएगा, गो मीन्स जाना होता है, जाना के साथ हम क्या लगा देंगे, गा, जाएगा। एंड फाइट, लड़े मतलब लड़ूंगा, the large army at all odds, बड़ी आर्मी से, बड़ी सेना के साथ मैं लड़ूंगा, जाऊंगा और लड़ूंगा। एट ऑल ऑड्स मीन्स जितनी भी परेशानियां हैं उसके बावजूद भी, ठीक है। I will try my best, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा। I will try, मैं कोशिश, ट्राई होता है कोशिश करना, इसके साथ क्या आएगा, कोशिश करूंगा, ठीक है, future indefinite. With these positive thoughts, इन जो सकारात्मक सोच के कारण, ठीक है, the king went back to the battlefield, वो गया, वेंट मीन्स गया, सेकेंड फॉर्म सिंपल पास्ट, वापस गया लड़ाई के मैदान में। He encourage his small army, उसने प्रोत्साहित किया, इनकरेज सेकेंड फॉर्म है, प्रोत्साहित किया, प्रोत्साहित किया, किसको किया, स्मॉल आर्मी को, अपनी छोटी सी आर्मी को उसने क्या किया, इनकरेज किया, ठीक है। Small army to fighting and he too fought hard, और वो खुद भी, खुद भी मीन्स, uh, किससे लड़ा, बहुत ही मतलब, हार्ड uh, मीन्स बड़ी मन लगाकर लड़ा, ठीक है, बहुत ही उससे, uh, ठान कर लड़ा आपने। At last the king and his small army won the battle. At last अंत में जो राजा था और उसकी जो स्मॉल आर्मी थी, वन मीन्स जीत गई, सेकेंड फॉर्म है, सिंपल पास्ट है, युद्ध को। And all of them rejoice, और सबने क्या किया, मीन्स खुशियां मनाई, ठीक है, रिजॉइस होता है खुशी मनाना। देखिए कीप फाइटिंग मीन्स लड़ते रहने के लिए उसने क्या किया, इनकरेज किया, कोई भी काम करते रहना, जैसे कीप स्पीकिंग बोलते रहना, है ना, बोलते रहता, इस तरह से। बहुत अच्छा स्ट्रक्चर है। जो मॉरल है वो क्या है, failures must not hold you back, जो असफलता है वो आपको रोक नहीं सकती है, ठीक है ना। Failures must not hold you back, कभी भी आपको पीछे नहीं खींच सकती। Take them as a challenge, इसको एक किसकी तरह लेना चाहिए, चैलेंज की तरह, चुनौती की तरह लेना चाहिए। ज़रूरी नहीं कि हम एक बार फेल हो गए तो हम बार बार फेल होंगे। अगर हमने ठान लिया कि हमने ये काम करना है तो हम करके ही रहते हैं। आई होप ये स्टोरी आपको अच्छी लगी गाइस और ये बुक आप देख लीजिए, वही है। ये देखिए, इस, इसमें से मैं कभी कभी स्टोरीज लाया करूँगी। मतलब रेयर कभी मैंने प्रिंट आउट कर ली, कभी इसमें से। तो अगर आप चाहते हैं तो लो अदरवाइज़ कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर नहीं भी लेना तो मैं करवा ही रही हूँ आपको, ठीक है ना? आई होप ये स्टोरी अच्छी लगी गाइस तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और जितना हो सके अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए ताकि वो भी सीख सके अच्छे से स्ट्रक्चर के साथ और सेंस के साथ इंग्लिश को। God bless you.